तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हमारा चैप्टर कौन सा चल रहा है? ratio analysis. रेशो में हमने अभी तक क्या क्या कर लिया एक बार ये देख लेते हैं। हमने एक देखा था सॉल्वेंसी रेशो, सबसे पहले आपने देखा था लिक्विडिटी रेशो। लिक्विडिटी रेशो के अंदर दो पार्ट देखा था हमने, करंट रेशो और क्विक रेशो। उसके बाद सॉल्वेंसी रेशो, उसमें हमने चार पार्ट देखा था, debt equity ratio, assets to debt ratio, इसके बाद था हमारा एक प्रोप्राइटरी रेशो और इंटरेस्ट कवरेज रेशो हम बाद में करेंगे। अगला पॉइंट आ जाता है हमारा एक्टिविटी रेशो का। अब हमने सभी को तो देख लिया था, अब एक्टिविटी रेशो की अगर हम बात करते हैं तो एक्टिविटी रेशो होता क्या है, सबसे पहले तो हमें यह समझना होगा। एक्टिविटी हमने फर्स्ट क्लास के अंदर, एक्टिविटी का मतलब होता है काम, और बिजनेस के अंदर अगर कोई भी काम होता है ना, एक्टिविटी मतलब बहुत जल्दी क्विकली काम होना, मतलब लगातार काम होना। अगर मैं बात करूं एसेट्स का, तो एसेट्स डेली डेली खरीदा बेचा नहीं जा सकता, तो वहां से रिलेटेड ही नहीं है ये। लाइबिलिटी की बात करूं या कैपिटल की बात करूं तो डेली डेली लाइबिलिटी या कैपिटल चेंज नहीं हो सकता, तो वहां से भी रिलेटेड नहीं है। तो यानी एक्टिविटी रेशियो बैलेंस शीट से तो बाहर ही हो गया। अब एक्टिविटी ज्यादा से ज्यादा पता है कहां होता है? प्रॉफिट एंड लॉस में। क्या सेल्स हमारा डेली डेली किया जा सकता है? बिल्कुल। क्या खर्चे हमारे डेली डेली हो सकते हैं? हो सकते हैं। क्या परचेज डेली किया जा सकता है? किया जा सकता है। तो यानी ये जो हमारा रेशो एक्टिविटी रेशो है, ये पूरा रिलेट करता है हमारा profit and loss trading account, जो भी हम बोलते हैं। इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया? एक्टिविटी। एक्टिविटी का मतलब काम डेली होगा, इसके अंदर चेंजेस डेली बेसिस पे हो जाता है। तो एक्टिविटी रेशो के अंदर हमारा जो जब कभी भी कोई आंसर आएगा ना, तो हम बेसिकली कंपैरिजन तो सभी रेशो में करते हैं, यहां अगेन कंपैरिजन करेंगे, लेकिन हम यहां पे ये चेक करेंगे कि ये जो जैसे सेल्स स्टॉक है, स्टॉक सेल्स का कितना गुना मेरे पास रहता है, यानी इसका आंसर जितने भी आएगा वो सिंपल मैं बोलूं एक वर्ड में तो टाइम में इसके आंसर को हम सॉल्व करेंगे, कितने मल्टीपल में है। जैसे मैं अगर लिखूं कि मेरा रेशो पांच आया है तो इसका मतलब पांच गुना है, ठीक है ना। पहला रेशो इस टू में था, दूसरा रेशो भी इस टू में था, इसका आंसर किस में निकलेगा? हमेशा टाइम में। तो चलिए एक्टिविटी रेशो स्टार्ट करते हैं, बहुत सिंपल रेशो है, एक एक करके समझेंगे। सबसे पहले अगर एक्टिविटी रेशो में देखा जाए तो एक्टिविटी रेशो में सबसे पहले हमारा होता है inventory turnover ratio या फिर स्टॉक टर्नओवर रेशो, बात एक ही है। अब इस सेंटेंस में हमें समझना है कि टर्नओवर का मतलब क्या होता है। टर्नओवर का मतलब सेल्स से बेसिकली लिया जाता है, कहीं भी बोला जाए ना रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन या टर्नओवर, तो मीनिंग सेल्स से निकलता है नॉर्मली हमारा। अब हमारा फॉर्मूला क्या कहता है? इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो। इसको शॉर्ट फॉर्म में मैं आईटीआर बोलूंगा आगे से कि आईटीआर, या फिर एसटीआर भी बोल सकते हैं। एसटीआर मतलब स्टॉक टर्नओवर रेशो हो जाएगा।
फॉर्मूला कहता है cost of goods sold divided by average inventory. Cost of goods sold divided by average inventory, या फिर हम बोल सकते हैं cost of goods sold divided by average stock, बात तो एक ही है। अब सबसे मुद्दे की बात है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड क्या होता है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, जैसे कि मान लो मेरे पास दो मार्कर हैं, अब दोनों मार्कर मैं 10-10 रुपए का खरीद के लाया और इसे मैंने बेचना 12 रुपए में। मान लो मैंने 10 रुपए के दो मार्कर खरीदे, एक मार्कर मैंने 12 रुपए में बेच दिया, तो बताओ इस मार्कर को जो बेचा इसकी कॉस्टिंग मुझे कितने की पड़ी? तो जवाब आएगा सर 10 रुपए का, है ना। तो जो सामान बेचा गया उसकी कॉस्ट मुझे कितने रुपए की पड़ी, उसे बोलते हैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। और ऑल्दो आपने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है ना काफी जगह इसको देखा है, 11th स्टैंडर्ड के अंदर एक चैप्टर ही था हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, वहाँ सीओजीएस भी होता था, और आगे आने वाले चैप्टर में बहुत हमारा इससे पाला पड़ता रहेगा। तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कितने तरीके से निकाला जा सकता है, बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ से हमें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालना पड़ सकता है। नंबर वन देखिए, मैंने सिंपली पहले लिख लिया है ताकि कम समय में ज्यादा समझा पाऊँ। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को मैं शॉर्ट फॉर्म में सीओजीएस के नाम से बोलूँगा, cost of goods sold. COGS का फॉर्मूला होता है ओपी का मतलब ओपनिंग स्टॉक बोल लो या ओपनिंग इन्वेंट्री बोल लो, प्लस में परचेज कह लो आप, प्लस में डायरेक्ट एक्सपेंस कह लो और माइनस में क्लोजिंग स्टॉक कह लो। अगर ये इक्वेशन आप सॉल्व कर लेते हो तो इसे क्या बोला जाता है हमारा सीओजीएस। और सीओजीएस का क्या, अब इसके अंदर हमें ओपनिंग स्टॉक समझने की कोई जरूरत नहीं है कि ओपनिंग स्टॉक बनता कैसे है। लास्ट ईयर का जो बचा हुआ स्टॉक होता है वही इस साल ओपनिंग स्टॉक बन जाता है। अब स्टॉक में क्या-क्या चीजें होती हैं ये भी पता है आपको, रॉ मटेरियल हो सकता है, डब्ल्यूआईपी हो सकता है, एफजी हो सकता है, सभी को जोड़ के। परचेज, यहाँ परचेज का मतलब है नेट परचेज से। नेट परचेज मतलब सर अगर मान लो मैंने 100 रुपए का सामान खरीदा है और 10 रुपए का सामान वापसी कर दिया था तो मेरा परचेज 90 माना जाएगा। तो जहाँ जहाँ मैंने परचेज लिख, लिखूँगा ना वहाँ नेट परचेज होता है इसका मतलब। तो purchase plus direct expense. Direct expense क्या होता है? डायरेक्ट एक्सपेंस में जो कि ट्रेडिंग में आता है ना सारा पार्ट, उसे डायरेक्ट एक्सपेंस कहते हैं। जैसे wages, freight and octroi. Wages मजदूरी, फ्रेट किराया, फ्रेट को हम और भी अलग-अलग वर्ड में बोल सकते हैं, कार्टेज बोल सकते हैं, कैरेज बोल सकते हैं, ये सारा इसी का पार्ट है। ऑक्ट्री भी एक तरीके से किराया टैक्स है काइंड ऑफ, जो कि यहाँ पे लगाया जाता है। और भी हो सकता है, फ्यूल हो सकता है, पावर हो सकता है, जितने भी डायरेक्ट एक्सपेंस है वो सारे आ जाएँगे। नॉर्मली आपका फ्रेट ही देखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये है डायरेक्ट एक्सपेंस। तो हमने इस वाले फॉर्मूले को अच्छे, इस वाले इक्वेशन को समझ लिया है कि भाई सीओजीएस ऐसे भी निकल सकता है। कैसे निकलेगा? ओपनिंग स्टॉक प्लस में purchase plus direct expense minus closing stock. Sir direct expense क्या है? ये रहा एक्सप्लेनेशन। ओपनिंग स्टॉक क्या है समझाने की जरूरत नहीं है। परचेज क्या होता है? नेट परचेज होता है। क्लोजिंग स्टॉक जो इस साल बच गया इन्वेंट्री।
आगे चलते हैं, क्या सीओजीएस एक ही या नहीं? सीओजीएस और भी तरीके से निकाला जा सकता है। और कौन सा तरीका हो सकता है सर सीओजीएस निकालने का? सीओजीएस हो सकता है purchase plus minus change in inventory. Change in inventory क्या होता है सर? अगर हम ओपनिंग स्टॉक में से क्लोजिंग स्टॉक को माइनस कर दें तो होता है चेंज इन इन्वेंट्री। मैंने यहाँ चेंज इन इन्वेंट्री को भी एक्सप्लेन कर दिया है कि चेंज इन इन्वेंट्री होता है ओपनिंग माइनस क्लोजिंग। आप बड़े ध्यान से देखो तो एग्जामिनर आपको कहीं पे भी कोई भी पॉइंट डाल के थोड़ा कंफ्यूज कर सकता है। आप देखो तो इसी फॉर्मूले को मैंने थोड़ा शॉर्ट में लिखा है। आप ध्यान से देखो यहाँ भी ओपनिंग स्टॉक है और माइनस क्लोजिंग हो रहा है, तो ओपनिंग माइनस क्लोजिंग क्या यहाँ पे चेंज इन इन्वेंट्री इन्वॉल्व है? बिल्कुल यहाँ पे चेंज इन इन्वेंट्री है, लेकिन मैंने यहाँ चेंज इन इन्वेंट्री वर्ड इस्तेमाल करके नहीं लिखा। कैसे लिखा? ओपनिंग माइनस में क्लोजिंग करके लिखा। समझ रहे हो बात? नीचे मैंने चेंज इन इन्वेंट्री इस्तेमाल कर दिया तो काफी बच्चे सोचते हैं अरे ये तो नया फॉर्मूला हो रहा, कोई न्यू फॉर्मूला नहीं है और ना ही कुछ है, वो पहले वाले को मैंने आगे थोड़ा सा वर्ड चेंज करके लिख दिया है। क्या लिखा मैंने? परचेज प्लस या माइनस। अब चेंज इन इन्वेंट्री दोनों हो सकता है। मान लो ओपनिंग स्टॉक 100 है और क्लोजिंग 90 है तो प्लस में आ गया हमारा दस रुपए, लेकिन ओपनिंग अगर 90 है और क्लोजिंग मेरा दो सौ रुपए है तो माइनस में आ जाएगा रिजल्ट हमारा। तो प्लस में आए या माइनस में, चेंज इन स्टॉक यहाँ लिखेंगे। चेंज इन स्टॉक का फॉर्मूला क्या है हमारा? ओपनिंग स्टॉक माइनस में क्लोजिंग स्टॉक। यहाँ तक कोई दिक्कत आपको? तो यानी ये हमारा फॉर्मूला किसका है? सीओजीएस का। क्या सर और भी कोई सीओजीएस का फॉर्मूला? डेफिनेटली और भी हमारे पास सीओजीएस का फॉर्मूला है। सर सीओजीएस का और क्या फॉर्मूला हो सकता है? तो आप देखिए सीओजीएस का एक और फॉर्मूला हो सकता है। अल्टीमेटली ये फॉर्मूला कैसे बना समझिए। मैंने कहा था कि 10 वाला मार्कर मैं 12 रुपए में बेचूँगा, तो मेरा आपने बोला था सर इसका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड 10 रुपए होगा। मैं अगर पूछ लूँ कि प्रॉफिट कितना होगा तो आपका जवाब क्या होगा? सर यहाँ पे जो प्रॉफिट होगा वो दो रुपए का प्रॉफिट होगा। तो सिंपल सी 12 रुपए का सामान बेचा और दो रुपए का प्रॉफिट है, तो सेल्स में से अगर मैं प्रॉफिट को माइनस कर दूँ तब भी क्या निकाल पाएँगे हम? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। तो वही फॉर्मूला यहाँ पे ड्राइव हो गया। क्या ड्राइव हो गया हमारा? COGS is equal to sales minus में जीपी, ग्रॉस प्रॉफिट। जीपी का मतलब ग्रॉस प्रॉफिट। और यहाँ पे मुद्दे की बात यह है कि ग्रॉस प्रॉफिट आपको कई बार परसेंटेज के टर्म्स में भी दे सकता है। तो जब हम प्रैक्टिकल करेंगे ना तो और भी जितने कॉम्प्लिकेशन आ सकता है वो सारी चीजें देखेंगे। फिलहाल हमने तीन तरीके से सीओजीएस देखा है, इसमें बताइए कोई डाउट है तो। कोई डाउट है सीओजीएस? यानी ऊपर वाले हिस्से को फॉर्मूले के हमने समझ लिया है। सीओजीएस कैसे होता है, तीन तरीके से हो सकता है, हमने ऊपर वाले हिस्से को अच्छे से समझ लिया है। अब रह गया एवरेज। एवरेज के लिए आपको पता होना चाहिए कि हमेशा क्या होता है, opening inventory plus closing inventory divided by two. किसी का भी एवरेज निकालना हो तो यही होता है, लेकिन, लेकिन कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको एवरेज इन्वेंट्री ना दिया हो। कई बार पॉसिबिलिटी है कि हो सकता है कि आपको एवरेज इन्वेंट्री ना दिया हो, एक बैलेंस शीट दे दे। तो ऐसे सिचुएशन में हमें एवरेज इन्वेंट्री जब नहीं मिलता तो हम काम चला लेते हैं, पता है किससे? क्लोजिंग स्टॉक से ही।
तो आप याद रखना, अगर क्वेश्चन में एवरेज इन्वेंट्री है, मतलब कि ना तो ओपनिंग इन्वेंट्री है ना और ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों दे रखा है, तब कैसे निकालोगे? ओपनिंग प्लस में क्लोजिंग डिवाइडेड बाई टू मैंने लिखा हुआ है, है ना। लेकिन अगर आपका मान लो ओपनिंग इन्वेंट्री है ही नहीं, तो उस सिचुएशन में क्लोजिंग इन्वेंट्री ही आपका एवरेज इन्वेंट्री का काम करेगा। समझे बात आप? कई बार आपको बैलेंस शीट दे देता है और बैलेंस शीट में से आइटम निकाल के आपको करना है। अगर बैलेंस शीट की मैं बात करूं तो बैलेंस शीट में हमारा जो क्लोजिंग एसेट साइड में कई बार इन्वेंट्री देखा है आपने, बैलेंस शीट के एसेट साइड में स्टॉक होता है ना, वो स्टॉक हमेशा याद रखना बैलेंस शीट में हमेशा क्लोजिंग बैलेंस होता है। बैलेंस शीट की डेफिनेशन ही है क्लोजिंग बैलेंस को जो हम ट्रांसफर कर देते हैं जहां पे भी, उसे ही बैलेंस शीट बोला जाता है नॉर्मली देखा जाए तो। बैलेंस शीट के अंदर जब कभी भी आपको कोई इन्वेंट्री दिख जाए या स्टॉक दिख जाए तो कौन से वाला मानोगे उसे आप? क्लोजिंग मानोगे। तो हमारा ऊपर का भी काम हो गया और नीचे का भी काम हो गया, दोनों चीजें हमने देख लिया है। इसमें कोई डाउट है तो बताइए आप, कोई डाउट है इसमें?
भैया ये जो सीओजी इसका सेकंड वाला फॉर्मूला है, परचेज प्लस या माइनस।
हाँ, प्लस भी हो सकता है, चेंज इन इन्वेंट्री प्लस में भी आ सकता है या माइनस में भी आ सकता है। आप चेंज इन इन्वेंट्री की बात करता हूं, चलो मैं यहां समझा ही देता हूं चेंज इन इन्वेंट्री।
जो आप बता रहे हो, जैसे अगर अ, जो हमें ओपनिंग स्टॉक वगैरह नहीं दे रखा है बैलेंस शीट में, तो हम क्लोजिंग स्टॉक को
हाँ, एवरेज इन्वेंट्री मान के यहां पे क्लोजिंग इन्वेंट्री पुट कर देंगे और सीओजीएस निकाल के आंसर निकाल देंगे। समझे? वहां पे आपको ढूंढने की जरूरत नहीं है। आप बताइए क्या बोल रहे हो?
ये ये फॉर्मूला परचेज प्लस या माइनस चेंज इन स्टॉक।
ये कहना है कि परचेज चेंज, मान लो, चलो मैं बता ही देता हूं, मान लो मेरा ओपनिंग स्टॉक है सौ रुपए और क्लोजिंग स्टॉक है नब्बे, बताओ चेंज इन इन्वेंट्री क्या आएगा? दस रुपए, पॉजिटिव नेगेटिव? पॉजिटिव। तो यहां पॉजिटिव का आएगा तो हम यहां पे क्या करेंगे, प्लस दस रुपए कर देंगे चेंज इन इन्वेंट्री। लेकिन सपोज करो मेरा ओपनिंग स्टॉक जो है वो है नब्बे और क्लोजिंग स्टॉक है मेरा सौ रुपए, तो अब किसमें आया? तो अब यहां पे हम क्या करेंगे, परचेज में माइनस कर देंगे चेंज इन इन्वेंट्री। समझ गए बात आप? कोई दिक्कत यहां तक? पहला हमने अच्छे से समझ लिया है, बस इसके अंदर चैलेंज पता है कहां आने वाला है, यहां जीपी के पास। जीपी का पास मतलब के परसेंटेज में देगा तो कैसे करेंगे? कोई डाउट यहां तक क्लियर है? तो हमने पहला रेशियो कंप्लीट किया, क्या नाम है हमारा? Inventory turnover ratio. Turnover का मतलब सेल्स होता है। मान लो आप मुझे बताना, मैं दस रुपए का सामान खरीदता हूं और दस रुपए का मैं बेच भी देता हूं, मैं प्रॉफिट नहीं कमा रहा, मेरी मर्जी है वो, मैं प्रॉफिट नहीं कमाना चाहता, सिंपल सी बात मैंने आपसे पूछा, तो बताइए सीओजीएस क्या होगा?
दस होगा।
दस ही होगा। सीओजीएस क्या होगा और सेल्स क्या होगा?
सेल्स भी तो दस होगा ना।
फ्री में मैं देने के लिए नहीं बोल रहा जो जीरो बोल रहे हो, सेल्स भी दस होगा और सीओजीएस क्या होगा? दस। तो डेफिनेटली आपको एक बात याद रखना है कि जब कभी भी आपको सीओजीएस नहीं मिलता क्वेश्चन में तो आपको यहां पे किससे काम चला लेना है?
क्योंकि COGS is equal to sales कभी ना कभी हो भी सकता है। अभी एग्जांपल दिया मैंने, दस रुपए का सामान अगर मैं दस रुपए का ही बेचता हूं तो सेल्स भी दस रुपए है और कॉस्ट भी दस रुपए है। तो अगर सीओजीएस कहीं क्वेश्चन में नहीं मिलता तो आप सेल्स से काम चला सकते हो। चलो अब सीओजीएस बताना, मेरा दस रुपए का सामान था, ठीक है, और मैंने उसे बेचा आठ रुपए में, तो दस रुपए का सामान मैं खरीद के लाया, मुझे कॉस्ट कितने का पड़ा दस रुपए, इसको मैंने बेच दिया आठ रुपए में, तो यहां पे बताइए सीओजीएस क्या होगा? दस ही होगा भाई, मैं खरीद के जितने का लाया, जितने का खरीद के लाया वही होगा ना। तो मैंने क्या बोला आपको कि दस रुपए का सेल है और मैंने इसे दस रुपए का हमने सामान खरीदा है और मैंने आठ का बेचा है, तो बेचने को तो सेल्स कहते हैं भाई, दिमाग आपने लगाना है। तो सेल्स कितने का है यहां बताओ? आठ रुपए का। और यहां पे प्रॉफिट या लॉस हो रहा है? लॉस कितने का है? दो रुपए का। अगर मान लो मैं बोलता हूं कि मेरा सेल्स आठ रुपए है और मेरा लॉस कितना है दो रुपए, तो क्या सीओजीएस निकाल पाओगे? कैसे निकालोगे? प्लस करके। बिल्कुल मैं यही समझाना चाहता था, इन केस ऑफ लॉस तो उस सिचुएशन में ये फॉर्मूला जो लिखा है ना मैं सेल्स माइनस जीपी, वहां पे क्या बन जाएगा? सेल्स प्लस जीपी नहीं होगा, जीएल हो जाएगा, ग्रॉस लॉस हो जाएगा। समझे बात? तो जो भी पॉइंट्स मैं बता रहा हूं ना, ये क्वेश्चन में आपको देखने को मिलेगा और उसी के बेसिस पे करना। और ये अभी आगे भी आएगा हमारा, यहां खत्म नहीं होने वाला। तो एक पॉइंट हमने खत्म कर लिया। सेकंड रेशियो है हमारा ट्रेड रिसीवेबल। अब ये रेशियो आपको पढ़ना है, थोड़ा सा रिमाइंड करना है, बाकी के रेशियो आपको याद ही नहीं करना। जैसा नाम है उससे ट्रिक से ही क्लियर हो जाता है। कौन सा रेशियो हमारा? Trade receivable. ट्रेड रिसीवेबल का दूसरा नाम पता है क्या होता है? डेटर। और आपको पता है डेटर कैसे बनता है? जब हम उधार माल को बेचते हैं तब क्या बनता है हमारा? डेटर बनता है। आप जितने भी रेशियो है हर रेशियो के नीचे देखिए एवरेज तो है, पहले रेशियो में भी एवरेज, दूसरे में भी एवरेज, तीसरे में भी, यहां वर्किंग कैपिटल एवरेज नहीं है, तो एवरेज तो मेनली है एक्टिविटी रेशियो में। तो अगर डेटर टर्नओवर रेशियो हो या रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो है तो सबसे पहले दिमाग लगाइए आप कि भाई रिसीवेबल बनेगा कैसे? क्रेडिट सेल से divided by average debtor. Formula क्या बन गया? Credit sales divided by average debtor कह लो या फिर रिसीवेबल कह लो। समझ में आई बात आपको? अब मैं इसी का दूसरा रेशियो अगर जाऊं ना, क्रेडिटर टर्नओवर रेशियो, तो सोचिए क्रेडिटर कैसे बनता है, या पेबल टर्नओवर रेशियो भी बोल देते हैं। तो पेबल बनता कैसे है? जब उधार माल हम खरीदते हैं तो वहां पे क्या आ जाएगा? Credit purchase divided by average creditor. Simple formula आपको सिंपल नाम से ही क्लियर हो गया कि नाम से किस तरीके से याद रहेगा। डेटर टर्नओवर रेशियो में क्रेडिट सेल्स होगा और क्रेडिटर टर्नओवर में क्रेडिट परचेज होगा। क्यों होगा वो अच्छे से जानते हो कि डेटर भाई सेल्स से ही बनता है और परचेज हमारा जो क्रेडिटर है वो परचेज से ही बनता है। तो डेटर टर्नओवर रेशियो या receive, trade receivable turnover ratio, जिसको शॉर्ट फॉर्म में टीआरटी बोल देता हूं मैं, यहाँ पे दो पार्ट्स हो सकते हैं, जब हम रेशो करेंगे ना, क्वेश्चंस करेंगे, तो एक और पार्ट है डेटर टर्नओवर रेशो का, एवरेज कलेक्शन पीरियड या एवरेज पेबल पीरियड। उस पार्ट को मैं इसमें डिस्कस नहीं कर रहा अभी, मैं सिर्फ सिंपल डेटर टर्नओवर रेशो पे बात कर रहा हूँ। तो क्या है हमारा credit sales divided by average debtor या रिसीवेबल। अब मुद्दे की बात आती है, क्रेडिट सेल्स कैसे निकालेंगे। क्रेडिट सेल्स आप निकालोगे टोटल सेल्स में से कैश सेल्स को घटा दो तो क्या आ जाएगा, क्रेडिट सेल्स। मान लो मैंने सौ रुपए का सामान बेचा जिसमें से नगद मैंने बीस रुपए का बेचा था, तो बाकी उधार में होगा अस्सी रुपए घटाने के बाद। लेकिन कई बार एग्जामिनर आपको सिर्फ देता है सेल्स और बताता ही नहीं है कि कितना कैश है और कितना क्रेडिट है, कितना टोटल। तो आपने अजम्पशन मानना है कि ये सेल्स क्रेडिट वाला ही दे रखा है हमें पूरा, समझे बात आप। तो सेल्स कैसे निकलेगा, credit sales total sales minus में कैश सेल्स। और ये जो क्रेडिट सेल्स होगा ना नेट वाला होगा, अगर सेल्स रिटर्न है तो वो भी माइनस कर देना आप, ठीक है ना। अब एवरेज डेटर की बात करते हैं तो एवरेज के लिए क्या होता है, ओपनिंग डेटर, ओडी का मतलब है ओपनिंग डेटर प्लस सीडी का मतलब closing debtor divided by two. अब डेटर के अंदर ना दो पार्ट्स हो जाते हैं, डेटर भी और बीआर भी है। लेकिन है अगर देखा जाए तो कहते हैं ना कि डेटर भी और बीआर ही है, है एक ही चीज, उसी को दो भाग में बांट के दिखा रखा है बस। तो अगर डेटर भी ओपनिंग दे रखा है और, और बीआर भी ओपनिंग दे रखा है, क्लोजिंग डेटर भी दे रखा है और क्लोजिंग बीआर भी दे रखा है, तो चारों को प्लस कर दीजिए आप। लेकिन डिवाइड टू से ही करना है, एवरेज हमेशा डिवाइड टू करके ही आएगा। तो देखिए अगला फॉर्मूला क्या है, ओपनिंग डेटर मतलब एवरेज डेटर, और ऐसे भी निकाला जा सकता है ओपनिंग डेटर प्लस में opening BR plus closing debtor plus closing BR divided by two. Simple सी बात, कोई दिक्कत है इसमें? क्लियर। अब ऐसा अगर मान लो ओपनिंग और क्लोजिंग नहीं दे रखा तो हमेशा क्लोजिंग वाले को ही आप एवरेज मान लेंगे, जैसे कि आपने इन्वेंट्री में देखा। तो आप ध्यान से देखो यहाँ पे अगर, तो यहाँ पे क्या लिखा है, एवरेज डेटर कई बार हो सकता है सिर्फ और सिर्फ क्लोजिंग डेटर। बात समझ में आई नहीं आई आपको, है ना। इसके बाद और आगे हम देखें चल के, तो इसके अंदर देखो मैंने एक फॉर्मूला लिखा है एवरेज डेटर का, और कई बार हो सकता है आपको क्लोजिंग बीआर दे दे और क्लोजिंग डेटर दे दे और ओपनिंग के बारे में कोई जानकारी ही ना दे, तो उस सिचुएशन में क्या करेंगे हम, क्लोजिंग डेटर प्लस में क्लोजिंग बीआर ले लेंगे, यही एवरेज डेटर है हमारे लिए और इसी से हम अपना फॉर्मूला सॉल्व करेंगे, आंसर निकालेंगे और यही हमारा माना जाएगा। क्लियर है आपको? तो देखिए दो फॉर्मूले हमने क्लियर कर लिए हैं कंप्लीट। पहला फॉर्मूला कौन सा था, inventory turnover ratio, दूसरा कौन सा है, debtor turnover ratio. Inventory turnover ratio का फॉर्मूला क्या है, cost of goods sold divided by average inventory. यहां एवरेज इन्वेंट्री में कोई चैलेंज नहीं है, लेकिन हां अगर कोई स्टॉक नहीं दे रखा तो क्लोजिंग ही एवरेज बन जाता है। सीओजीएस यहां कॉम्प्लिकेटेड है। दूसरे वाले पार्ट में क्रेडिट सेल्स निकालना हमारा चैलेंजिंग नहीं है। क्या चैलेंजिंग है, एवरेज डेटर, वो भी चैलेंजिंग नहीं है, कॉमन सेंस वाली बात है बस यहां पे, ठीक है। अगर मैं दूसरे साइड चलूं, सेकंड हमारा क्या है, क्रेडिटर टर्नओवर रेशियो या पेबल टर्नओवर रेशियो या ट्रेड पेबल टर्नओवर रेशियो। तो फॉर्मूला तो आपको क्लियर है कि क्रेडिट परचेज लिया डिवाइडेड बाय फॉर्मूले में तो मेरे हिसाब से किसी को कोई डाउट ही नहीं होना चाहिए, है ना? और याद भी आपको सिंपल रहेगा। अब बात करते हैं सर क्रेडिट परचेज कैसे आएगा? Simple total purchase minus cash purchase. ये एक सीपी का मतलब है कैश परचेज। टोटल परचेज में से मेरे पास स्पेस नहीं था इसलिए मैंने सीपी वर्ड का इस्तेमाल किया है। अब मैंने बता दिया, आप पूरा लिख लेना। टोटल परचेज माइनस में क्या होगा? कैश परचेज। यहां तक क्लियर है आपको? टोटल परचेज माइनस में कैश परचेज, ये होगा क्रेडिट परचेज। लेकिन एग्जामिनर आपको सिर्फ परचेज दे देता है और बोलता है निकालो क्रेडिटर टर्नओवर रेशो या पेबल टर्नओवर रेशो। तो जो परचेज दे रखा है ना, आप उसे मान लेना कि वो कौन से वाला दे रखा है, हमें क्रेडिट वाला ही दे रखा है। समझे बात आप? इसके बाद आगे आता है कि एवरेज क्रेडिटर कैसे निकालेंगे। तो एवरेज क्रेडिटर बिल्कुल सेम निकलेगा जैसे एवरेज डेटर निकाला था। जहां पे डेटर है वहां पे आ जाएगा क्रेडिटर, और जहां पे बिल रिसीवेबल है वहां पे क्या आ जाएगा? बिल्स पेबल। सिंपल सी बात, कोई दिक्कत? तो अब मैं एक एक करके बोल देता हूं, बताओ। अब मुझे बताना एवरेज क्रेडिटर के हिसाब से बताना। मैंने डेटर पे इस पे रखा है, अगर एवरेज क्रेडिटर होता तो कैसे होता? ओपनिंग क्रेडिटर प्लस में क्लोजिंग क्रेडिटर डिवाइडेड बाय 2। दूसरा क्या बन सकता है हमारा? Opening creditor plus opening BP plus closing creditor plus closing bills payable divided by. अगर हमें कुछ नहीं दे रखा तो हम क्लोजिंग बिल्स पेबल यानी क्लोजिंग क्रेडिटर को ही हम क्या मान लेंगे? एवरेज क्रेडिटर। दूसरा यह भी हो सकता है क्लोजिंग क्रेडिटर प्लस में क्लोजिंग बीपी को ही एवरेज क्रेडिटर मानेंगे। क्लियर है? इसका एक एक हिस्सा और बचा हुआ है। कल इसके अंदर एक एवरेज कलेक्शन पीरियड निकालते हैं, इसमें एवरेज आपका पेबल पीरियड निकालते हैं। ठीक है, वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो, फिर इसके मीनिंग को भी समझेंगे। Working capital turnover ratio, working capital turnover ratio का मतलब क्या है हमारा? टर्नओवर क्या होता है हमारा? सेल्स। तो ऊपर क्या है हमारा? सेल्स। और सेल्स का मतलब कौन से वाला? नेट सेल्स। ठीक है ना। अब ना तो यहां पे कैश है ना तो क्रेडिट है, यहां टोटल सेल्स है, ये ध्यान रखना। तो सेल्स मैंने क्या बोला? कैश सेल्स प्लस में, समझ में आई बात आपको? वर्किंग कैपिटल तो आप शुरू से सीखते आए हो, वर्किंग कैपिटल क्या होता है? सीए माइनस में, और सेल्स का फॉर्मूला एक ये भी बन सकता है सीओजीएस प्लस में जीपी, और एक ये भी बन सकता है सीओजीएस माइनस में जीपी भी हो, माइनस में जीएल हो सकता है। ठीक है ना, ग्रॉस लॉस भी हो सकता है। अब बात करते हैं सर inventory turnover ratio निकाल के हम कर क्या लेंगे। तो आप ये पता कर सकते हो कि जितने का सामान बेचते हो ना, उसका जो आपके अकाउंट में, जैसे मान लो आपके बैलेंस शीट में दस रुपए का स्टॉक है, आपके पास स्टॉक कितना है? दस रुपए, और मैंने बोला इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो फाइव है, फाइव टाइम है, तो इसका मतलब जितने का स्टॉक है ना उसका पांच गुना सेल करते हो।
यानी आपका सीओजीएस क्या आ रहा होगा? पचास आ रहा होगा। सिंपल सा वर्ड है। यानी हमारे पास जो गोडाउन में स्टॉक पड़ा हुआ है और मैं आपको inventory turnover ratio बता दूँ, यानी आपको आईटीआर बता देता हूँ, तो आप इजीली बता सकते हो कि कितने का सामान बिका है। मैंने अगर बोला कि मेरे गोडाउन में एक हजार रुपए का सामान है और इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो टू है, तो आप इजीली बता सकते हो कि सर दो हजार रुपए का आपका सामान बिक चुका है और उसके हिसाब से आपके पास पड़ा हुआ कितना है, एक हजार रुपए का सामान। समझे? सेम डेटर टर्नओवर रेशियो के अंदर क्या है, आप डेटर से अंदाजा लगा सकते हो कि कितने का उधार माल बेचा है। मैंने बोला मेरा डेटर टर्नओवर रेशियो टू है और मेरा डेटर कितना है, हजार, तो इसका मतलब हमने दो हजार रुपए का उधार माल बेचा हुआ है। समझे बात आप? यहां से मतलब क्रेडिटर टर्नओवर रेशियो में हमें क्या पता चलेगा कि हमने कितने रुपए का उधार माल खरीदा है। क्लियर? यहां वर्किंग कैपिटल से क्या पता चलता है हमें कि हमें सेल्स का कितना हिस्सा, यानी मान लेते हैं कि ये आता है फाइव, तो वर्किंग कैपिटल मान लो दस रुपए है और ये फाइव आता है, तो यानी पचास रुपए का सेल किया है हमने। सिंपली आप यहां पे फॉर्मूले में पुट कर सकते हो, यहां तो टाइम में आंसर आएगा और ये रखते जाओ आंसर क्या आता जाएगा आपका, सेल आता जाएगा। ठीक है ना? तो कुछ एक हमने यहां पे फॉर्मूला देखा और चार यहां पे ऑप्शन है। अब बताइए इसमें से कोई डाउट है तो फिर हम इसके ऊपर और भी डिस्कस करते हैं, नहीं तो इसके बेसिस पे क्वेश्चन करना स्टार्ट करते हैं।
सर वहाँ पे क्लोजिंग डेटर भी ले सर ओपनिंग डेटर भी ले सकते थे सर।
कहां पे? यहां पे क्लोजिंग डेटर, ओपनिंग तो बचता ही नहीं है हमेशा। ओपनिंग डेटर क्या होता है, कभी भी ऑर्गेनाइजेशन में होता ही नहीं है। मान लो सुबह मेरे पास माल है तो वो तो बिक के निकल गया होगा और ये साल के एंड में कैलकुलेशन चल रहा है हमारा, तो फिर हमारे पास जो डेटर बचा होगा वो कौन से वाला होगा, क्लोजिंग वाला ही होगा। ये हमारा अजम्पशन रहता है। ये साल के एंड में रेशियो निकाला जाता है। बताइए कोई डाउट नहीं? अब जिसका जो पॉइंट रह रहा था नोट करने को करिए, फिर हम बुक का क्वेश्चन देखेंगे। ठीक है, फटाफट करिए एक बार नोट, एक बार नोट करिए, मैं पूरा विजुअल करा देता हूं।
ये चलन नहीं है।